Hello friends, welcome to EmpiarTech. Windows Server 2016 में हम ग्राफिकली hard disk management के लिए ज्यादातर यूज करते हैं DiskManagement स्नैप इन का, पर आप hard disk को मैनेज करने के लिए Server Manager console का भी यूज कर सकते हो। सो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि हम Windows Server 2016 में Server Manager console की हेल्प से hard disk और डिस्क पार्टीशन को किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूं Server Manager. उसके लिए मैं क्लिक करता हूं स्टार्ट बटन पे और यहां पर क्लिक करता हूं Server Manager पे। Server Manager जैसे ओपन हो जाता है उसके बाद आपको क्लिक करना है फाइल एंड स्टोरेज सर्विसेज पे। यहाँ पर आप ऑप्शंस देख सकते हो, servers, volumes, disk, storage pool. Future video में हम देखेंगे कि हम स्टोरेज पूल को किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं और मैनेज कर सकते हैं। करंटली मैं यहाँ पर क्लिक करने के लिए जा रहा हूँ डिस्क के ऊपर। आपके सिस्टम में आपने जितनी hard disk अटैच की हुई है वो सारी hard disk आपको यहाँ पर देखने मिलेगी। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं हमने सर्वर जीरो वन पे यहाँ पर टोटल तीन hard disk अटैच की हुई है, डिस्क जीरो, डिस्क वन और डिस्क टू। तीनों का जो स्टेटस है वो यहाँ से बता रहा है ऑनलाइन। जो तीनों hard disk की कैपेसिटी है वो आप यहाँ से देख सकते हैं और जो पार्टीशन स्टाइल है जो आपको यहाँ पर देखने मिल रहा है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि डिस्क जीरो का जो पार्टीशन स्टाइल है वो है एमबीआर। यहाँ पर ये दोनों hard disk के लिए जो पार्टीशन स्टाइल है वो दिखा रहा है अननोन। उसका मतलब ये है कि अभी तक हमने उस hard disk के लिए पार्टीशन स्टाइल डिफाइन नहीं किया हुआ। सो, सबसे पहले हम इस hard disk को इनिशियलाइज कर लेते हैं और उसके लिए मैं यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ इनिशियलाइज। जैसे आप इनिशियलाइज सिलेक्ट करते हो उसके बाद आपको एक पॉपअप मैसेज मिलता है जहां पर आपको बताया जा रहा है कि अगर आप इस डिस्क को इनिशियलाइज करने के लिए जा रहे हो तो इस hard disk के ऊपर जितना डेटा स्टोर है वो सारा डेटा इरेज हो जाएगा और ये hard disk इनिशियलाइज होगी जीपीटी पार्टीशन स्टाइल के साथ। हमने DiskManagement स्नैप इन के अंदर देखा था कि वहां पर जब आप पार्टीशन स्टाइल सिलेक्ट करने के लिए जाते हो, hard disk को इनिशियलाइज करते हो, तब आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। या तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं एमबीआर पार्टीशन स्टाइल या फिर आप सिलेक्ट कर सकते हो जीपीटी पार्टीशन स्टाइल। बट जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि करंटली हमारे पास यहाँ पर सिर्फ एक ही ऑप्शन अवेलेबल है और वो है जीपीटी। इसका रीजन ये है कि माइक्रोसॉफ्ट अब रिकमेंडेड करता है कि आप जो सर्वर के ऊपर hard disk यूज कर रहे हो उसका जो पार्टीशन स्टाइल है वो स्टाइल यूज करो जीपीटी। और जो डिफरेंस है वो हमने पास्ट वीडियोस के अंदर देखा था कि क्या डिफरेंस है, क्या एडवांटेज है जीपीटी पार्टीशन स्टाइल यूज करने। उसमें जो सबसे बड़ा एडवांटेज था जीपीटी पार्टीशन स्टाइल का वो ये है कि जीपीटी पार्टीशन स्टाइल टू टीबी से ज्यादा साइज की भी hard disk है तो भी उसे सपोर्ट कर सकती है, जो एमबीआर पार्टीशन स्टाइल सपोर्ट नहीं कर पाता था। अब मैं यहां से क्लिक करता हूं यस पे।
उसके बाद जो हमारी hard disk का पार्टीशन स्टाइल है, वो हमें यहाँ पर दिखा रहा है जीपीटी। सिमिलरली मैं यहाँ से डिस्क टू के लिए भी इस तरह से पार्टीशन स्टाइल सिलेक्ट कर सकता हूँ, इसे यहाँ से इनिशियलाइज कर सकता हूँ। सो राइट क्लिक करते हैं उसके लिए। सिमिलरली यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इनिशियलाइज, क्लिक करता हूँ यस पे, और जो हमारा hard disk है उसका टाइप आपको यहाँ पर दिखा रहा है जीपीटी। अब अगर आपको ये देखना है कि आपके hard disk के ऊपर कितने पार्टीशंस है, तो उसे देखने के लिए आपको उस hard disk को सिलेक्ट करना होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ डिस्क जीरो। जैसे आप hard disk disk zero select करते हो, यहाँ पर आपको नीचे दिखाया जा रहा है कि इस hard disk के ऊपर टोटल कितने पार्टीशन क्रिएटेड है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो डिस्क जीरो है उसके ऊपर हमारे पास टोटल तीन पार्टीशन है, system reserve partition, C drive जहां पर हमने ओएस इंस्टॉल की है, और डी ड्राइव। अगर आपको यहाँ पर एक और पार्टीशन क्रिएट करना हो, फॉर एग्जांपल हम डिस्क वन पे एक पार्टीशन क्रिएट करना चाहते हैं, यहाँ पर आ, कोई वॉल्यूम एग्जिस्ट नहीं है इसलिए हमें बता रहे हैं नो वॉल्यूम्स एग्जिस्ट। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो भी आप विजार्ड स्टार्ट कर पाएंगे, और आप यहाँ से भी राइट क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं न्यू वॉल्यूम। वो भी जो है वो सेम विजार्ड ओपन करेगा जिसकी हेल्प से आप इस डिस्क के अंदर वॉल्यूम क्रिएट कर पाएंगे। सो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ to create a volume, start the new volume wizard. आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो और वहां से भी न्यू वॉल्यूम विजार्ड स्टार्ट कर सकते हो। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब आपको पूछा जा रहा है कि कौन से डिस्क के अंदर आप पार्टीशन क्रिएट करना चाहते हैं। हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं डिस्क वन, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब आपको पूछा जा रहा है कि आप कितनी साइज का पार्टीशन क्रिएट करना चाहते हैं। सो मैं यहाँ से दे देता हूँ फिफ्टी जीबी और क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब आपको पूछा जा रहा है कि आप कौन सा ड्राइव लेटर असाइन करना चाहते हैं। मैं यहाँ से ड्राइव लेटर असाइन कर देता हूँ के, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। जैसा हमने DISK MANAGEMENT snap in में देखा था वैसे सेम ऑप्शंस हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। अब यहाँ पर हमें पूछा जा रहा है फाइल सिस्टम जिसके हेल्प से आप इस वॉल्यूम को फॉर्मेट कर रहे हैं। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कि आप आर ई एफ एस सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर एक्स फैट का ऑप्शन अब नहीं मिल रहा है। सो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ आर ई एफ एस और फिर क्लिक करता हूँ नेक्स्ट बटन पे। क्लिक करते हैं क्रिएट पे, ओके, और क्लिक करता हूँ क्लोज पे। अब जैसे आप डिस्क वन सिलेक्ट करेंगे उसके अंदर आपको जो वॉल्यूम आपने क्रिएट किया है वो यहाँ पर देखने मिलेगा। यहाँ पर जो वॉल्यूम का प्रोविजनिंग है वो बता रहे हैं फिक्स। हम करंटली फिक्स या थिन प्रोविजन के बारे में डिस्कस नहीं कर रहे, उसे हम तब समझेंगे जब हम स्टोरेज पूल का डेमोन्स्ट्रेशन देख रहे होंगे। अगर आपको इस वॉल्यूम को एक्सटेंड करना है तो वो पॉसिबल है। उसके लिए आप इस वॉल्यूम पर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से सिलेक्ट कीजिए एक्सटेंड वॉल्यूम। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल है। सबसे पहला है न्यू शेयर। अगर आपको इस वॉल्यूम के अंदर कोई नया शेयर फोल्डर क्रिएट करना है तो भी पॉसिबल है। दूसरा ऑप्शन है manage drive letters and access path. आप यहाँ से सिमिलरली जैसे हमने DISK MANAGEMENT snap in में देखा था वैसे आप यहाँ से ड्राइव लेटर चेंज कर सकते हैं, और अगर आप साथ में इसको किसी एनटीएफएस फोल्डर में माउंट करवाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है।
यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ कैंसिल पे, और जो दूसरे ऑप्शन थे वो थे फॉर्मेट, जो हम जानते हैं कि फॉर्मेट करने के लिए हम इसे यूज करते हैं। यहाँ पर डिलीट और एक्सटेंड वॉल्यूम का ऑप्शन है, बट जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर श्रिंक वॉल्यूम का ऑप्शन नहीं है जो हमें मिलता था DISK MANAGEMENT स्नैपिंग के अंदर। सो माइक्रोसॉफ्ट ने वो ऑप्शंस भी यहाँ से रिमूव कर दिया है। आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ से जो वॉल्यूम है उसे एक्सटेंड कर सकते हो। सो हम सिलेक्ट कर लेते हैं एक्सटेंड वॉल्यूम। यहाँ पर मैं नई साइज स्पेसिफाई कर देता हूँ जो हम देना चाहते हैं सिक्सटी जीबी, यानी कि टेन जीबी साइज हम इसके अंदर ऐड करना चाहते हैं। क्लिक करते हैं ओके पे, और जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो अब कैपेसिटी है हमारे वॉल्यूम के की वो बता रहे हैं फिफ्टी नाइन पॉइंट नाइन जीबी। तो इस तरह से आप जो वॉल्यूम है उसकी साइज को एक्सटेंड कर सकते हो। मैं वापस यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ manage drive letter and access path. यहाँ पर हम एक्सेस पाथ भी ऐड करने के लिए जा रहे हैं, इसलिए मैं क्लिक करता हूँ ब्राउज बटन पे। यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं सी ड्राइव और एक फोल्डर मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ जिसे मैं नाम दे देता हूँ डेटा। सिलेक्ट कर लेते हैं इस फोल्डर को और क्लिक करता हूँ ऐड पे, उसके बाद क्लिक करता हूँ ओके बटन पे। हम ओपन कर लेते हैं फाइल एक्सप्लोरर। यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ सी ड्राइव, तो हमें यहाँ पर डेटा जो शॉर्टकट है वो मिल रहा है वो फोल्डर, और जिसकी साइज यहाँ पर बता रहा है अप्रॉक्स सिक्सटी जीबी। क्लिक करते हैं और इसके अंदर मैं एक सैंपल फाइल क्रिएट करके आता हूँ जिसे हम नाम दे देते हैं sample file. This is a sample file just for checking. Save कर लेते हैं इसे। ओके, सो जो पाथ आप करंटली यहाँ पर देख रहे हो वो है सी कॉलन स्लैश डेटा, जिसके अंदर हमने सैंपल फाइल क्रिएट की है। बट अगर आप दिस पीसी पे क्लिक करें और जो वॉल्यूम हमने क्रिएट किया है ड्राइव लेटर के के साथ उसे डबल क्लिक करें तो सेम फाइल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यानी कि जैसे हमने DISK MANAGEMENT में देखा था कि आप at the same time drive letter भी असाइन कर सकते हो और माउंट पॉइंट भी दे सकते हो, जिससे यूजर माउंट पॉइंट की हेल्प से भी उस वॉल्यूम को एक्सेस कर पाए। सो इस तरह से हम Windows Server 2016 में Server Manager console की हेल्प से hard disk को मैनेज कर सकते हैं। अगर आप डिस्क को रीसेट भी करना चाहते हो तो भी वो पॉसिबल है। आप यहाँ से वापस डिस्क को रीसेट कर सकते हो राइट क्लिक करके। अगर आप डिस्क को रीसेट करते हो तो उसके अंदर जितने भी पार्टीशंस या डेटा है वो कंप्लीटली इरेज हो जाएगा और जो पार्टीशन स्टाइल भी आपने सिलेक्ट की है वो भी वहां से रिमूव हो जाएगी। देखने के लिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं डिस्क टू, क्योंकि वहां पर हमने कोई पार्टीशन क्रिएट नहीं किया है। राइट क्लिक करता हूं इसे और यहां से सिलेक्ट करता हूं रीसेट डिस्क। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि resetting this disk erase all data on it, यानी कि जो आपने डेटा इसके अंदर स्टोर किया हुआ है वो सारा डेटा इरेज हो जाएगा। क्या आप कंटिन्यू करना चाहते हैं? क्लिक करते हैं यस पे, क्योंकि हमारे पास उस डिस्क के ऊपर कोई पार्टीशन क्रिएटेड नहीं है। क्लिक करते हैं यस पे और जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अब डिस्क का स्टेटस तो ऑनलाइन है, जो पार्टीशन स्टाइल आप देख रहे हो वो है अननोन।
सो इस तरह से हम Windows Server 2016 के अंदर Server Manager डैशबोर्ड का यूज़ करके hard disk को मैनेज कर सकते हैं, hard disk का पार्टीशन स्टाइल सिलेक्ट कर सकते हैं और hard disk के अंदर हम वॉल्यूम क्रिएट करके उस वॉल्यूम्स को भी मैनेज कर सकते हैं। इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.